आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आप सभी का स्वागत है। आइए हम अपने प्रश्न को पढ़ लेते हैं। दोस्तों, प्रश्न में यहाँ पर गुलजार जी जो हैं, इन्होंने कुछ गद्यांश लिख रखा है और इसी के बारे में हमसे यहाँ पर एक प्रश्न पूछा जा रहा है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम थोड़ा सा प्रश्न की चर्चा कर लेते हैं ताकि हमें थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि हमसे प्रश्न में पूछा क्या जा रहा है। तो देख लेते हैं, गुलजार के अनुसार लिखने वाले के जहन में स्वयं लेखक होता है। इसका आशय यह है कि, अब दोस्तों पूछा जा रहा है कि ये जो इन्होंने लाइन बोली है इसका आशय क्या है। तो आइए थोड़ा सा विकल्पों की भी चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर जो का विकल्प है वह है हमारा लेखक पाठक की उपेक्षा करता है। खा विकल्प जो है हमारा लेखक को अपनी ग्रोथ चाहिए। गा विकल्प जो है हमारा लेखक की संवेदनाएं आत्मानुभूति केंद्र में होती हैं। और जो हमारा गा विकल्प है वह है लेखक स्वयं को सर्वोपरि मानता है। तो आइए दोस्तों थोड़ा सा ही इस गद्यांश को पढ़कर देखते हैं ताकि हमें थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि हमारा उचित उत्तर जो है वो क्या होगा। तो दोस्तों जब हम इसको पढ़ते हुए आगे आते हैं तो जैसे लिखना लिखते हैं गुलजार जी, क्या लिखते समय पाठक अपने चिम, आपके चिंतन मन में होते हैं। देखिए, जब मैं लिखता हूँ तो मेरे जहन में मैं होता हूँ, मैं पहले यही तय करता हूँ। अब देखते हैं थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ तक हमें कुछ नहीं मिला हमारे प्रश्न से रिलेटेड। अब जैसे ही हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं यहाँ से आर्ट ऑफ कम्युनिकेशन, हाँ मैं अपने लेखन को इस कसौटी पर रखता आ, रखता है। आ, मीडिया से जुड़े होने के कारण कहने के तरीके को लेकर मैं सोचता अवश्य है, अवश्य हूँ। विषय मेरे होते हैं, मेरी बात सही है या नहीं, आप अपनी ग्रोथ के साथ एक अहाता बनाते चलते हैं। हर फाइन आर्ट लोगों तक पहुंचनी ही चाहिए, संगीत हो, कला हो या लेखन हो, वो अपने लक्ष्य तक पहुंचनी चाहिए। कहने का ऐसा तरीका तो होना ही चाहिए। अब दोस्तों जब हम किसी से कुछ ऐसी बातें बोलते हैं तो हम क्या प्रकट करते हैं, तो हम जो है वो प्रकट कर रहे हैं अपनी संवेदनाएं। तो यहाँ पर भी लेखक क्या प्रकट कर रहा है, जो लेखक है वह क्या प्रकट कर रहा है, अपनी संवेदनाओं को प्रकट कर रहा है, अपनी संवेदनाओं को प्रकट कर रहा है, संवेदनाओं को। और हम क्या कह सकते हैं, तथा जो इसके अंदर की आत्म अनुभूति होती है, जो आत्म अनुभूति होती है उसको प्रकट कर रहा है, वो आत्म अनुभूति को प्रकट कर रहा है, को प्रकट कर रहा है, प्रकट कर रहा है, कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे कि ये क्या प्रकट कर रहा है। ये दोस्तों हमारे अपनी आत्म अनुभूति और संवेदना को प्रकट कर रहा है। तो यहाँ पर हमारा कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, आइए एक बार देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारा जो गा विकल्प दे रखा है कि लेखक की संवेदनाएं आत्मानुभूति केंद्र में होती हैं, यही हमारा क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।